अस्सलाम वालेकुम students, my name is Hafiza zafar. Welcome to my YouTube channel view short lecture by Hafiza zafar. तो कैसे सब students, उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। आप सब सबके पेपर भी अच्छे हो रहे होंगे mid exams, ठीक है। तो जैसा कि मैंने आपके साथ इंग्लिश 301 का पेपर शेयर किया था, करंटली जो टू डेज़ में या थ्री डेज़ में हुए हैं, ठीक है, वो सारे मैंने आपके साथ शेयर किए हैं। इसी तरह से मैं आपके साथ CS101 जो कि बहुत ही ज़्यादा टफ बुक है, मतलब है भी है नहीं भी है, लेकिन आ, कह लें कि टफ ही है, बिकॉज़ के जिस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं पेपर में उस हिसाब से तो टफ ही है। बाकी ये मैं आज आपके साथ CS101 के इम्पोर्टेंट मॉड्यूल आपको बताऊंगी, ठीक है। ये आपने मस्ट करने हैं पेपर देने से पहले, और आपके साथ पेपर भी शेयर करूंगी जो हो चुके हैं, मतलब थ्री टू फोर डेज़ में जो पेपर बच्चे दे के आए हुए हैं CS101 का, वो सारे भी क्वेश्चन मैं आपको इधर बताऊंगी, ठीक है। तो आप काइंडली पेपर देने से पहले इन मॉड्यूल्स को लाजमी कीजिएगा, और साथ में जो ये मैं क्वेश्चन आपको बता रही हूँ ये भी आप ज़रूर कीजिएगा, ठीक है, जो पेपर आपके साथ शेयर करने लगी हूँ। अगर तो आप चैनल पर न्यू हैं तो जल्दी से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में वीडियो को लाइक शेयर भी ज़रूर कीजिएगा, ठीक है, बिकॉज़ कि इस तरह की और बहुत सारी इंग्लिश 101, ठीक है, और पाक 301, इस्लामियात, अदरवाइज़ जितने भी इस तरीके सब्जेक्ट कोर्सेज हैं उन सब की जो वीडियो है ऐसे ही मैं बना के अपलोड करूँगी, ठीक है। इससे ये होगा कि आपका ही फ़ायदा होगा, आपको क्वेश्चन नहीं आते ये वाले, ठीक है, आपका पेपर है, फ़र्ज़ करें आज आपका पेपर है, आपकी इतनी ज़्यादा तैयारी नहीं है, लेकिन आप क्या करेंगे, आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाती है कि ये ये क्वेश्चन जो है आए हुए हैं, तो मैं फ़ौरन से ज़रा इनका आंसर देख लूँ। तो आप क्या करते हैं, इसको तैयार कर लेते हैं। जैसे ही आप एग्ज़ाम देने के लिए जाते हैं तो अगर आपको वो क्वेश्चन आ जाता है फिर तो आपकी मौजें ही बन गई हैं student, ठीक है। इसलिए क्या हुआ कि आपने इधर वीडियो देखी, आपको इन्फॉर्मेशन मिली, आपने एक क्वेश्चन अपना और रेडी कर लिया, ठीक है, जो रिपीट हो रहा था, तो इस तरह से आपका पेपर अच्छा हो जाएगा। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इससे आप ही का फ़ायदा होने वाला है। CS101 के जो इम्पोर्टेंट मॉड्यूल है वो है मॉड्यूल नंबर वन, ठीक है, उसके बाद module number two, module number four to eight, four से लेके एट तक, उसके बाद module ten, module eighteen, twenty, thirty two, ठीक है, ये सारे इंपॉर्टेंट मॉड्यूल्स हैं। इनमें ज़्यादातर डेफिनेशंस हैं, ठीक है, कुछ फाइंड करने वाला भी है। Thirty eight to fifty six, fifty nine to sixty six, seventy to seventy four, उसके बाद eighty, eighty five, eighty six, ninety four to ninety five, और लास्ट वाला है वन ज़ीरो सेवन से one zero eight, very important module, ठीक है। ये मॉड्यूल आपने मस्ट मस्ट करने हैं, मैं बार बार आपको कह रही हूँ।
और अब मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से आपने अपना पेपर में टाइम मैनेज करना है, ठीक है। को मतलब काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, स्टूडेंट्स नर्वस भी हो जाते हैं, उनसे कॉपी पेस्ट नहीं होता या कोई भी प्रॉब्लम बन जाती है, टाइम शॉर्ट रह जाता है तो नर्वस हो जाते हैं, ठीक है, उनसे टाइम मैनेज नहीं होता। उसके बाद देखिए कैसे आपने टाइम मैनेज करना है। Manage time during paper first fifty minutes for M C Qs do not exist. वो कह रहे हैं कि जो फर्स्ट फिफ्टी मिनट हो गए उसमें आपने एम सी क्यूज़ पर फोकस करना है, उसके बाद जो फोर्टी फाइव मिनट रह जाएंगे बाकी सब्जेक्टिव को देने हैं। Write your answer based on the mark two three और फाइव what, मतलब आपने अगर क्वेश्चन आपका टू मार्क्स का है तो उस हिसाब से आपने आंसर देना, ठीक है। ये नहीं कि क्वेश्चन टू मार्क्स का है आप पकड़ के पाँच छः लाइनें डिस्क्राइब कर दें, नहीं, टू मार्क्स का है तो उसके लिए एटलीस्ट टू लाइन्स लिखनी है, ठीक हो गया। थ्री मार्क्स का है तो उसके लिए एटलीस्ट थ्री लाइन्स, ठीक है। फाइव मार्क्स का है तो उसमें आपने कुछ हाइडिंग्स बुलेट्स ऐड कर देने हैं, हाइडिंग के साथ लिखेंगे, पॉइंट के साथ लिखेंगे तो आपको फुल मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। If you don't know the answer, अगर आपको आंसर का नहीं पता, watch for keyword keyword, start your answer with keywords and if you are lucky you will find some help from M C Qs. अच्छा, ऐसा भी होता है कि कुछ जो शॉर्ट क्वेश्चन होते हैं ना उनके आंसर हमारे क्विजेज में होते हैं, ठीक है। तो आप ज़रा पेपर को बड़े ध्यान से गौर से देखा करें, अगर जो शॉर्ट क्वेश्चन है उसका आंसर आपको क्विजेज में मिल जाता है तो आप ऐड कर दिया करें, ठीक है। और काफ़ी दफ़ा ऐसे हुआ भी है। उसके बाद the important thing is attempt everything, मतलब आपने हर चीज़ अटैम्प्ट करनी, क्वेश्चन को छोड़ के नहीं आना, ठीक है। अगर आपको क्वेश्चन नहीं भी आता आप अपने से लिखाएं, कॉपी पेस्ट करें, लेकिन आपने क्या करना है, क्वेश्चन को छोड़कर नहीं आना, कुछ ना कुछ नंबर आपको ज़रूर मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये मैंने आपको बताया तरीका करके किस तरह से अपने अपना टाइम मैनेज करना है पेपर के दौरान, और मैंने आपको बताया CS 101 के इम्पोर्टेंट मॉड्यूल। अब मैं आपको बताऊंगी जो पेपर हो चुके हैं, ठीक है, इन थ्री डेज़ या फोर डेज़ में। अच्छा, तो ये देखिए CS 101 today paper M C Q is mostly from hand outs. अच्छा, ये जो हमारी CS 101 की हैंड आउट है ना, मतलब हमारा जो ये सब्जेक्ट है, ये अपडेट हो चुकी थी बुक लास्ट ईयर में, ठीक है। इसलिए आपने क्या करना है, पास्ट पेपर पर नहीं रहना, आपने हैंड आउट को मस्त रेडी करना है, ठीक है। अच्छा, M C Qs mostly from hand out, question answer कौन से थे, name popular web browser, web browser जो है उनके नेम लिखने थे। उसके बाद name something use embodied operating system, जो एम्बोडीड ऑपरेटिंग सिस्टम में चीज़ें यूज़ होती हैं, इस्तेमाल होती हैं, उनके नेम लिखने थे। लॉन्ग क्वेश्चन में क्या था, explain flow of packets from source to destination, packets का फ्लो आपने एक्सप्लेन करना था source from source to destination, ठीक होगा। ये एक पेपर आपके साथ शेयर कर दिया मैंने। अच्छा जी, तो स्टूडेंट्स दूसरा पेपर देख लें जो कि साढ़े आठ बजे था, एट थर्टी पे, ठीक है। अठारह M C Qs from hand out, मतलब जो अठारह एम सी क्यूज़ थे ना वो हैंड आउट से थे। Two two three are from past paper, कुछ मतलब बहुत कम जो है पास्ट पेपर से आए हैं। मैं आपको अगेन कह रही हूँ, ये जो हमारा सिलेबस है CS 101 का, ये न्यू है, ठीक है। तो पास्ट पेपर पे नहीं डिपेंड करना, आपने अपनी हैंड आउट को मस्ट प्रिपेयर करना है।
उसके बाद क्वेश्चन था the ball point which is a stationary thing is of twenty rupees write the output in code in H X X M L ठीक है। देखिए ये जो क्वेश्चन है बहुत दफ़ा आ रहा है, ये आपने मस्ट करके जाना है। और एक और क्वेश्चन है वो मैं आपको बताती हूँ। A novel written by Muhammad Ali, first novel of Ali, write output in code X M L, these are search by Google, write their output. Google से आपने सर्च करना और इसकी आउटपुट जो है राइट कर देनी है। जैसे हमारी ये असाइनमेंट आई थी ना, इसी तरह का ये भी सारा सीन है, ऐसे ही करना है इसको। P S L cricket, Twitter, artificial intelligence for that, ठीक है, इस तरह से आपने इसका लिखना है। ये दो क्वेश्चन। उसके बाद you have to Ethernet bus network and one WiFi network, you have to send message through WiFi network to earth network, write step, इनके स्टेप लिखने हैं। Change decimal value into binary notation. अब फाइव वाला जो क्वेश्चन था कि डेसिमल वैल्यू को आपने बाइनरी नोटेशन में चेंज करना। अब ये देखें ये जो पेपर है काफ़ी टफ है, है कि नहीं, इसमें सारा वो कह रहे हैं कि फाइंड करने वाला है। एक आधा क्वेश्चन जो है वो डेसिमल वैल्यू नोटेशन है, ये ईजी है, ठीक है। तो बाकी ये देखें आपने हैंड आउट को मस्ट करना है। अगर आप अपनी एम सी क्यूज़ वाला पोर्शन ही सही कर लेते हैं ना तो आप पास हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद देख लें paper fall 2022 C S one zero one question, we have different operating system, write three type of operating system. कि हम जो है बहुत सारे मुख्तलिफ ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ करते हैं, ठीक है, इनसे किसी थ्री इनकी टाइप लिखें, ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम की, ठीक है। ये तो पहले मॉड्यूल्स में से ही होगा, आपने देख लेना इसको। बाइनरी एडिशन क्या होती है, type full form of U R L, also write three example of U R L, ठीक है। Convert bit pattern to hexadecimal, ठीक हो गया। एक ये पेपर, मतलब ये मैंने क्यों आपके साथ शेयर किया, आपके साथ इस वजह से शेयर किया, कुछ तो आप नर्वस होंगे, कंफ्यूज होंगे पेपर के बारे में, बिकॉज ये सब्जेक्ट है अभी थोड़ा टफ, ठीक है। और आपको आइडिया हो जाएगा कि किस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं और कौन कौन से क्वेश्चन आ रहे हैं और रिपीट कौन सा ज़्यादा हो रहा है, तो आप जो है ज़्यादा फोकस इन पे करें, ठीक है। अच्छा, उसके बाद है सी एस वन जीरो का write the name at least two shells. Two shells जो हैं उनके अपने एटलीस्ट टू नेम्स लिखने हैं, ठीक है। ऑप्टिकल डिवाइसेस के नेम लिखने थे, for more for movie storage, protocol के रिलेटेड क्वेश्चन था, बाकी कंसेप्चुअल था, ठीक हो गया। उसके बाद है दूसरा पेपर कौन सा, यू आर यू आर एल की एब्रीवेशन और एग्जाम्पल करनी थी, और फ्लोटिंग पॉइंट के एरर ट्रांसैक्शन को सोल्व करने के कौन से दो मेथड हैं, ठीक है। और मैंने एक्सपोनेंट वाला क्वेश्चन आया था, बाइनरी को हेक्साडेसिमल में चेंज करना, ठीक है, करने करना था इस तरह से, ठीक है। और ऑब्जेक्टिव बहुत ही फजूल था, ओ माय गॉड। अच्छा, अपनी कुछ ना अपनी अपनी किस्मत की भी बात होती है, किसी का लक भी चल जाता है, मीन टू से कि किसी को पेपर इजी आ जाता है, किसी को काफ़ी ज़्यादा टफ आ जाता है। इस तरह से आप पेपर को हर लिहाज से तैयार करें और हैंड आउट को मस्त मस्त आपने प्रिपेयर करना है, ठीक हो गया। उसके बाद जो है Today CS101 paper basic function of kernel 3 marks, write query and output of SIBI weather and uh, 1000 divided by 3 5 marks. इसको डिवाइड करना थ्री से और ये फाइव मार्क्स का था। एब्रीवेशन थी यूआरएल की एंड इट्स एग्जांपल, ये तीन दफ़ा तीन दफ़ा रिपीट हो गया है पेपर्स में, ठीक है, ये आपने मस्ट करना। उसके बाद working of program and progress in algorithm, ये थ्री मार्क्स का। क्लियर हो गया स्टूडेंट्स। अभी तक जो है हमने आपके साथ पाँच से सात पेपर शेयर कर दिए हैं, ठीक है। पाँच से सात पेपर शेयर करने का क्या मतलब होता है कि आपको नॉलेज हो जाए कि किस तरह से पेपर आ रहे हैं, ठीक हो गया। उसके बाद ये देखें today C S one paper basic function of kernel write query and output, ये वाला हो गया। उसके बाद डेसिमल निकालनी थी C S one zero one twenty M C Q से और थ्री क्वेश्चन थे। डेसिमल निकालनी थी, कैटेगरीज लिखनी थी एच टी एम एल की, ठीक है। कॉलम अमीन पे रोल दिया था, ठीक है। कॉलम भी था, फिल करना था, इसमें मुझे थोड़ी कंफ्यूजन थी, ठीक है। ये आपने इन सारी की प्रैक्टिस कर लेनी है। Definition of hardware, stock del and and और एक्सक्लूसिव और ऑपरेशन की कैलकुलेशन करनी थी, मैथमेटिक दी हुई थी, ठीक है। और एक क्वेश्चन यहाँ ये था कि एम बी, टी बी और जी बी भी बताएं, बताने थे। अगर तो आपको डेफिनेशन आ जाती है ना स्टूडेंट्स, तो आपकी तो मौजें बन गई हैं कसम से, मतलब कि डेफिनेशन बंदा कर ले और साथ में एम सी क्यूज़, और जो फाइंड करने वाला होता है ये ज़्यादा थोड़ा टफ होता है काम। अल्लाह पाक सबके लिए आसानी अता करे, मेरी तो यही दुआ है और सबके पेपर अच्छे हो जाए इंशाल्लाह। अच्छा एक ये देखें फाइव मार्क्स का क्वेश्चन था, algorithm making a cup of tea module 85 में से ये क्वेश्चन आया हुआ है, ये आपने वहाँ से देख लेना, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। थ्री मार्क्स का क्वेश्चन था, artificial intelligence, P S L cricket match, T I T search on search engine and given your result. Five marks question था, साउंड एम्पलीट्यूड क्या होती है, ठीक है, ये मैंने मॉड्यूल में पढ़ाया भी हुआ है, आपको स्टडी करवाया हुआ है। थ्री मार्क्स का क्वेश्चन था, बाइनरी एडिशन एंड कम्प्लीमेंट से रिलेटेड था, क्लियर हो गया। Today C S one paper basic function of करना, three marks, write query and output. अच्छा ये मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ। अच्छा ये देखें अठारह M C Qs from hand out easy था। क्वेश्चन थ्री नंबर का नेटवर्क टोपोलॉजी था, कोई पता नहीं कौन सा था ये। Flash driver, S S D, S T H X, इनकी मेमोरी लिखनी थी, मतलब स्टोरेज कैपेसिटी जो होती है, ठीक है। क्वेश्चन फाइव नंबर का U R L, U R L abbreviation with three examples, embedded O S की डिवाइस फाइव लिखनी थी, मशीन इंस्ट्रक्शन थी, बस काफ़ी इजी था पेपर, ऑब्जेक्टिव ज़्यादा इजी था, ठीक हो गया। वही कि कुछ इजी है कुछ डिफ़िकल्ट है।
उसके बाद ये देखें, साढ़े आठ बजे, अठारह M C Qs from handouts. Question number one, second complement conversation between positive and negative representation, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन टू है, कम्प्लीमेंट का मेथड से सोल्व करना था, मशीन साइकिल के थ्री स्टेप लिखने थे। ठीक हो गया students, ये तो मैंने आप, आपके साथ नाइन टू टेन पेपर आपके साथ शेयर कर दिए हैं, ठीक है। इतनी भी हेल्प आपको अगर मिल जाए ना कि जो करंटली पेपर हो रहे हैं, तो ये भी बहुत ज़्यादा ना खुशी की बात होती है, बिकॉज़ के एक आइडिया हो जाता है हमें कि किस तरह से पेपर आ रहा है, ठीक है। हैंड आउट्स में से आ रहा है, पास पेपर से आ रहा है, तो आपको पता लग ही गया होगा कि हैंड आउट्स में से ही ज़्यादा पेपर आ रहा है। तो मैंने आपके साथ ये इंपॉर्टेंट मॉड्यूल शेयर कर दी हैं। अगर आपकी तैयारी नहीं है तो जल्दी से ये सारे मॉड्यूल्स ओपन करके इनकी स्टडी करें, ठीक है, साथ साथ हाईलाइट करते जाएं और इंशाल्लाह एक दो ओवर्स तक मैं जो है ना हाईलाइटेड हैंड आउट जो है शेयर कर दूँगी, इनके आंसर भी शेयर कर दूँगी आपके साथ, ठीक है। अगर तो आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दें, बिकॉज़ के इस तरह की मज़ीद वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदा लाने वाली है, ठीक है। वीडियो को लाइक शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। Allah Hafiz students, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में या किसी भी ऐसी वीडियो में। तब तक अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा और अच्छे से तैयारी करें, अच्छे से। Allah Hafiz, best of luck.